Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे triveni engineering इंडस्ट्री लिमिटेड के बारे में, जो कंपनी पूरे इंडिया में सेकंड नंबर पर आती है इथेनॉल प्रोडक्शन के अंदर। एंड दोस्तों, जो कंपनी के बिजनेस की स्ट्रेंथ है वो और तेज़ी से आपको बढ़ते हुए नज़र आएगी, क्योंकि जो सैटरडे के दिन जीएसटी की जो काउंसिल की मीटिंग हुई उसके अंदर शुगर इंडस्ट्री से रिलेटेड काफ़ी बड़े डिसीजन लिए हैं। अभी वो कौन से डिसीजन हैं और क्या इम्पैक्ट रहेंगे उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। 28% से दोस्तों जो टैक्स था वो घटाकर सिर्फ और सिर्फ 5% कर दिया। अभी कौन से प्रोडक्ट पर किया है और क्या बेनिफिट कंपनी को मिल सकते हैं, मैं आपको उसके बारे में पूरे अपडेट यहाँ पर प्रेजेंट करने वाला हूँ। पूरे डिटेल्स ज़रूर देखिए जिससे आप अपने डिसीजन प्रॉपर कंपनी के अंदर ले पाएंगे। वीडियो अच्छा लगे, मेरे एफर्ट पसंद आए तो ज़रूर Kamai Ka Adda इस यूट्यूब चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना। यहाँ पर दोस्तों आपको जो मैं न्यूज़ बताने वाला हूँ जीएसटी काउंसिल के, उससे पहले एक आपको वर्ड को समझना पड़ेगा जिसका नाम है, देखिए यहाँ पर मोलासिस। अभी ये मोलासिस एक्चुअली देखिए शुगर केन जो होता है उससे बनता है और इसका यूज़ जो भी यहाँ पर प्रोडक्ट बनाने के लिए, कैंडी बनाने के लिए, या जो मार्केट के अंदर हम रम देखते हैं यानी शराब से जुड़े हुए जो प्रोडक्ट है, अल्कोहल वगैरह, उसके अंदर भी एक प्रोडक्ट यूज़ होता है मोलासिस। अभी ये क्या है और इसके बेनिफिट क्या है मैंने वो बताया। अभी गवर्नमेंट ने क्या अनाउंसमेंट किया है उसके बारे में भी यहाँ पर हम समझ लेते हैं। जो जीएसटी की काउंसिल फ्राइडे सॉरी सैटरडे के दिन हुई है उसके अंदर इन सभी चीज़ों के ऊपर स्टेप बाय स्टेप गवर्नमेंट ने डिसीजन यहाँ पर लिए हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों जीएसटी काउंसिल मीटिंग हाइलाइट्स जो यहाँ पर है, 7 अक्टूबर 2023 को ये मीटिंग हुई 5:30 बजे के करीब। और इस मीटिंग में सबसे हाईलाइट करने वाला और इम्पोर्टेंट पॉइंट ये था कि इन्होंने जो डिसीजन लिए वो अभी क्या डिसीजन लिए चलिए मैं आपको बताता हूँ। GST council recommended reducing GST molasses from 28% to 5% in relief to cane farmer for faster. जो यहाँ पर अलग-अलग जैसे कि टैक्सेस की वजह से चाहे तो यहाँ पर वेरियस जो इनको बेनिफिट मिलते थे वो नहीं मिल रहे थे फार्मर को और कंपनी को भी, तो उसको देने की कोशिश गवर्नमेंट ने की है। अब ये जो कौंसिलें देखिए जीएसटी की, उनके डिसीजन काफ़ी ज़बरदस्त और बेनिफिशियल रहे हैं, खास कर कर सभी शुगर इंडस्ट्रीज़ के लिए। अभी आप बोलेंगे सर सभी शुगर इंडस्ट्री के लिए बेनिफिट वाले डिसीजन है, तो आपने triveni engineering and industries limited इस कंपनी के बारे में क्यों ज़्यादा फोकस किया? तो देखिए दोस्तों, ये जो कंपनी है इसका बिजनेस डाइवर्ट है, ये सिर्फ कोई एक पर्टिकुलर सेगमेंट में काम नहीं करती है। इसके पास अगर आप देखेंगे शुगर, इथेनॉल, इंजीनियरिंग एंड और भी बहुत से बिजनेसेस अवेलेबल है जिससे ये कंपनी कमाई कर लेती है। तो जैसे हम यहाँ पर triveni engineering and industries की बात करें, ये company among the top three manufacturer in India for sugar, यहाँ पर आप पढ़ सकते हो, and second highest supplier of ethanol, ये भी आप पढ़ सकते हैं। यानी कि सेकंड नंबर पर आती है इथेनॉल सप्लाई करने के अंदर पूरे इंडिया में। यानी triveni engineering इस कंपनी की वैल्यू कितनी है वो आप यहाँ से समझ पाएंगे। अभी इस कंपनी के बिजनेस सेगमेंट को यहाँ पर समझना ज़रूरी है, क्योंकि कोई भी निवेशक पैसा कब लगाता है जब कंपनी के बिजनेस में वैल्यू हो। तो देख सकते हैं आप दोस्तों कि प्रोडक्ट एंड सर्विसेज में शुगर, फिर alcohol, water solution company provide करती है, पावर ट्रांसमिशन का बिजनेस है, डिफेंस से रिलेटेड भी इसके पास काफ़ी यूनिक और शानदार बिजनेसेस अवेलेबल है। तो ये कंपनी कोई छोटी मोटी नहीं, और ऐसे ही इस कंपनी के अंदर इतने बड़े रिटर्न जनरेट नहीं हो रहे हैं। कंपनी के पास बहुत से जैसे कि defence, power transmission, water solution, alcohol, sugar और उसके साथ ही इथेनॉल का भी बिजनेस और दूसरे वेरियस टाइप के लार्ज क्वांटिटी में जो ये सप्लाई करते हैं प्रोडक्ट, उसका भी इनको बेनिफिट मिलता है शुगर से जुड़े हुए। और जैसे कि हम यहाँ पर कंपनी के बिजनेस के जो रेवेन्यू के सोर्स देखें तो शुगर से कंपनी कमाती है लगभग 66%, अल्कोहल से 21% और बाकी के जो यहाँ पर पावर ट्रांसमिशन है उससे 6 से 8%, वाटर ट्रीटमेंट से 4% एंड अदर से 3%। मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ भी कंपनी के बहुत अच्छे हैं। शुगर प्लांट भी यूपी के अंदर बहुत अच्छे कैपेसिटी से काम कर रहे हैं। Triveni engineering and industries limited इस कंपनी के पास अल्कोहल से जुड़े हुए भी 4 अल्कोहल प्रोड्यूसिंग फैसिलिटीज़ अवेलेबल है, जिसके अंदर बहुत बड़ा यहाँ पर ये रॉ मटेरियल मैन्युफैक्चर करते हैं अल्कोहल कंपनीज के लिए। नेक्स्ट अगर यहाँ पर हम समझे दोस्तों triveni engineering and industries limited के बारे में, तो वाटर सॉल्यूशन के बिजनेस से भी बहुत अच्छी कमाई है कंपनी के पास। आप देख सकते हो कि पर डे में 10,000 प्लस मिलियन लीटर पर डे में यहाँ पर ये प्योर कर कर सप्लाई करते हैं। बहुत अच्छी बात है। साथ ही इंडस्ट्रियल कैटेगरीज के अंदर भी यहाँ पर हम देखें जो इनके प्रोडक्ट यूज़ होते हैं या इनके क्लाइंट है, तो आपको beverage industries, FMGC, food, pharma and various जो इंडस्ट्रीज़ है वो इनके क्लाइंट देखने को आपको मिलेंगे। अल्कोहल बिजनेस वाले जो कंपनीज है वो भी, oil marketing company, liquor industry, alcohol based chemicals, power transmission business, various industry segment like thermal, oil, gas, petrochemical, IPP, fertiliser, steel, cement, sugar, rubber, plastic और दूसरे भी दोस्तों ऐसे सभी कैटेगरीज के इनके पास इंडस्ट्रीज़ कस्टमर की तरह काम करते हैं। और पाँच सालों से कंपनी अपने गोल पर काम कर रही है और बहुत अच्छे से इन्होंने एक्विजिशन वगैरह किए हैं जिससे इनके बिजनेस को यहाँ पर बहुत अच्छे से सपोर्ट मिले। तो triveni engineering की जो डिटेल्स है वो मैंने थोड़ा आपको शॉर्ट बट स्वीट में बताई। अभी बात होगी दोस्तों कंपनी के मार्केट कैप के बारे में। आठ हज़ार तीन सौ अट्ठावन करोड़ का मार्केट कैप, पी रेशो इसका मॉडरेट है, यहाँ पर सेवनटीन का है और डिविडेंड यील्ड ठीक ठाक है। बट एक अच्छी बात आप देख सकते हैं, जो रिटर्न ऑन इक्विटी वो है ट्वेंटी थ्री का। कंपेयर करें अगर पी रेशो को तो वो कम है और अच्छी बात है। और रिटर्न ऑन इक्विटी जो है वो तो अच्छा ही है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड भी हमें सत्रह का नज़र आ रहा है। अभी बात करेंगे कंपनी के शेयर होल्डिंग के बारे में, तो देखिए यहाँ पर जैसे कि triveni engineering and industry limited है, इस कंपनी के प्रमोटर के पास अभी फ़िलहाल लगभग साठ या इकसठ परसेंट का स्टेक है। बहुत अच्छा स्टेक है, कोई कम नहीं है, पचास के ऊपर रहना चाहिए प्रमोटर के पास और ऑलरेडी अवेलेबल भी है। अभी एफ आई एस की बात आप यहाँ पर समझेंगे तो एफ आई एस के पास साढ़े चार परसेंट के करीब और डी आई एस अभी देखेंगे तो कंपनी के अंदर इक्कीस, सॉरी यहाँ पर साढ़े आठ परसेंट के करीब हम ऐसा कह सकते हैं। अभी ऐसे कौन से बड़े निवेशक हैं तो आप यहाँ पर उनके नाम वगैरह देख सकते हैं। निपोलो लाइफ इंडिया ट्रस्टी उनके पास इस कंपनी के शेयर आपको दिखाई देंगे। और F I S, D I S and promoter ये बहुत मेजर प्लेयर है। उसके बाद में पब्लिक की बात करें तो पब्लिक के पास है छब्बीस परसेंट। अभी बात होगी देखिए नेट प्रॉफिट के बारे में। अभी सब तो देख लिया नेट प्रॉफिट कैसा है, तो पिछले कुछ सालों से कंपनी ने बहुत अच्छे से अपने आप को इम्प्रूव किया, बट शॉकिंग जो रिजल्ट रहे कंपनी के आप देख सकते हैं, जो कंपनी ने प्रॉफिट जनरेट किया वो दो हज़ार तेईस के अंदर मार्च महीने में बहुत अच्छा कर कर दिखाया, कंपेयर किया जाए बाईस के हिसाब से।
अभी जैसे कि हम क्वार्टरली बेसिस पर देखें तो कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट में अनसर्टेनिटी बहुत है, ये बात आप सभी को पता होना चाहिए। क्या है, सिर्फ हम कंपनी की अच्छी ही बातें देखें और बाकी की चीज़ें हमें पता ही नहीं, तो ये ऐसा नहीं होना चाहिए। तो अभी चलिए हम आगे बढ़ते हैं और कंपनी को और अच्छे से समझ लेते हैं। Triveni engineering and industries limited, इस कंपनी के डिटेल्स को हम देखें तो दोस्तों ये शेयर अभी आठ सौ सॉरी तीन सौ तिरासी पर चल रहा है और कंपनी के अंदर आप यहाँ पर रिटर्न देखेंगे छः महीने में लाजवाब चालीस परसेंट। एक साल में आप देख सकते हैं इस कंपनी ने जो फ्लक्चुएशन किए उसके बावजूद अच्छा खासा कम से कम चालीस से चालीस परसेंट का रिटर्न कमा कर दिया। बट जब यहाँ पर बात आती है लॉन्ग टर्म की, देखिए सभी को लगता होगा कि सर क्या रिटर्न है साल के अंदर चालीस परसेंट ही सिर्फ। तो दोस्तों ऐसे अप्स एंड डाउन वाले मार्केट के अंदर भी चालीस परसेंट भी नॉट बैड. अभी हम जैसे कि लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखें तो पूरा गेम ही चेंज हो जाता है। 600 से लेकर 700 परसेंट के करीब के रिटर्न इस स्टॉक ने कमा कर दिए। अभी देखिए दोस्तों यहाँ पर triveni engineering and solution company जो है, इस कंपनी के अंदर हमें ब्रेकआउट देखने को मिला है। लगभग आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा तीन सौ चौपन रुपये आप कंसीडर कर कर चल सकते हैं कि साढ़े तीन सौ का लेवल अगर इसने तोड़ दिया तो समझ जाना कि ये फिर से करेक्शन आपको हेवीली दिखा सकता है। बट ऐसा तो उम्मीद नहीं है क्योंकि कंपनी के अंदर एक्सपेक्टेशन ज़्यादा है निवेशक के कि ये कंपनी बढ़िया परफॉर्म करेगी। अब दोस्तों हम यहाँ पर देख तो चुके हैं कि कंपनी का बिजनेस की एबिलिटीज़ क्या है, कंपनी के अंदर न्यूज़ किस लिए और किस तरीके से बेनिफिशियल आए हैं, कंपनी के पास के बिजनेस के सोर्स क्या है, ऑल अराउंड सभी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पर बताई। अभी कर्जे के बारे में भी डिस्कस करते हैं। यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं कि कंपनी के बैलेंस शीट के अंदर जो रिजर्व फंड वगैरह है या चाहे यहाँ पर हम नेट प्रॉफिट की बात करें, दोनों भी काफ़ी कंपनी के पास अच्छे खासे हमें परफॉर्मेंस देखने को नेट प्रॉफिट के अच्छे नज़र आए। बट बैलेंस शीट की जो बात आती है तब हमें दो चीज़ें देखनी चाहिए, रिजर्व फंड और कंपनी के ऊपर का कर्जा। तो यहाँ पर आप त्रिवेणी जो इंजीनियरिंग एंड इंडस्ट्रीज लिमिटेड है उसके अंदर देख सकते हैं 2630 करोड़ के ऊपर का कंपनी के पास रिजर्व फंड है। और चाहे तो हम लॉन्ग टर्म के कर्जे को देख सकते हैं 140 करोड़ का है और कंपनी के पास जो कैश है वो 70 करोड़ का है। तो आप देख रहे हो कि जो कैश और कंपनी पर कर्जा जो है उसमें डिफरेंट ज़रूर है, बट कंपनी एक अच्छे लेवल पर चल रही है, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। I hope दोस्तों आप समझ रहे हैं कि क्या-क्या स्ट्रेंथ है, किस तरीके से गवर्नमेंट के डिसीजन इस कंपनी के लिए फेवरेबल साबित हो सकते हैं।
और जो यहाँ पर मैं बता चुका हूँ आपको कि जीएसटी काउंसिल का जो इम्पैक्ट है वो डेफिनेटली आपको सभी शुगर इंडस्ट्रीज़ पर भी देखने को मिलेगा। और ये स्टॉक अभी ब्रेकआउट लेवल में चल रहा है, तो इसको अपने रडार पर रखकर आप चल सकते हैं। बहुत ही अच्छी एबिलिटी है कंपनी के अंदर जो आपको रिटर्न कमा कर दे सके ऐसी। तो थैंक यू सो मच.